गुड मॉर्निंग साथियों, उम्मीद है कि आप सभी ठीक ठाक होंगे, पढ़ाई लिखाई आपकी बढ़िया चल रही। हमारी तरफ से सभी साथियों को राम राम। और आज आप पढ़ेंगे maths की दर्द की दवा सीरीज में 35 नंबर। आपको पता है रेशनल इरेशनल नंबर चल रहा था ना, यानी परिमेय और अपरिमेय संख्या। उसी क्रम में आगे बढ़ते हुए चलते हैं। आज का जो परिमेय अपरिमेय संख्या है ना, आ, इसमें वैसे आज का ये लास्ट पार्ट होगा, इसके बाद अलग टॉपिक आएगा, लेकिन इसमें दो टॉपिक पढ़ोगे, एक तो परिमेय अपरिमेय, दूसरा आप करड़ी भी इसी में पढ़ोगे। करड़ी यानी सर्ड्स, क्योंकि हमें तो पढ़ना है रेशनल इरेशनल, लेकिन वो संबंधित इन्हीं से है, तो जब तक इनको नहीं जानोगे तब तक उसको जान ही ना पाओगे। जैसे यहाँ पे बात क्या हो रही है बच्चा, कि जब किन्हीं दो रूट वाली संख्याओं को जोड़ा या घटाया जाता है तो उसका जो मान है क्या वो परिमेय होता है या अपरिमेय, यानी रेशनल होता है या इरेशनल। ये चीज समझने के लिए पहले आपको ये जोड़ना तो आना चाहिए ना, तभी तो कर पाओगे। जैसे कहें कि मिर्च तीखा होता है या मीठा, उसके लिए पहले मिर्च तुम्हारे हाथ में आए, खा के देखो तभी तो जानोगे। और तुम्हारे हाथ में आया ही नहीं मिर्च, तुम्हारा मुंह बंद कर दिया गया, लाक कर दिया गया, तुम कैसे जानोगे मीठा खट्टा है? सुनी सुनाई बात होगी तो सुनी सुनाई बात करनी नहीं है, है ना, करके देखना है। चलिए, तो इनको जोड़ने का एक नियम होता है। जैसे अगर हम तीन में पांच जोड़ दें तो तुम सबको पता है कि आठ हो जाएगा, सबको पता है ना। लेकिन ये रूट वाला जो मामला है ना, ये थोड़ा सा पेचीदा हो जाता है, अलग हो जाता है। जैसे अगर मैं बात करूं, आ, इनका गुणांक वन है तो ये थ्री और ये रूट थ्री हो जाएगा, इनको जोड़ करके। कैसे होता है उसके लिए एक नियम होता है, इनका एक संविधान होता है, उस पर बात करेंगे, ठीक है। ये टॉपिक है, इसका एक बहुत ही विशेषता है क्या, कि जो करड़ी है वो कभी परिमेय संख्या नहीं हो सकती और जो परिमेय संख्या है वो करड़ी नहीं हो सकती। अगर मेरी इन लाइनों में आपको कहीं त्रुटि लगती है तो मुझे कमेंट करके बताएं, जहां तक मुझे पता है उसका यही मतलब होता है, क्योंकि जितनी भी रेशनल नंबर हैं वो कभी भी करड़ी के रूप में नहीं आती हैं, और जो करड़ी के रूप में आती हैं वो रेशनल नंबर नहीं होती हैं, है ना। आगे इनको जोड़ने का क्या संविधान है, यहाँ पे लिखा है करड़ी के जो जोड़ का नियम है भैया, वो क्या कहता है, देखो जरा पढ़ो यहाँ पे, कि दो करड़ी को आपस में तब जोड़ा जा सकता है जब उनका करड़ीगत और करड़ी घात समान हो। ये करड़ीगत कौन सी बीमारी है? ये करड़ीगत का मतलब होता बच्चा, ये यहाँ पे देखो बताया गया है, रूट के अंदर जो संख्या होती है उसको करड़ीगत बोलते हैं, और इसके जो नाक पे संख्या होती है रूट के एकदम सीधा, उसको करड़ी की घात बोलते हैं, और नाक के सामने थूथुन के सामने जो होती संख्या ना, उसको बोलते हैं क्या, करड़ी का गुणांक। ठीक है, तीन चीजें होती हैं।
तो जोड़ने में क्या होता है, जब इनके करणीगत समान हो और उनकी घात भी समान हो, ऐसी दशा में इनके गुणांक गुणांक जुड़ जाते हैं, करणीगत पे कोई बदलाव नहीं होता है। जैसे पहले समझ तो लो, जैसे आपने बीजगणित में पढ़ा होगा कि तीन ए में जब पाँच ए जोड़ते हैं तो आठ ए हो जाता है, सबने पढ़े हो, है ना। इसमें जो ए है इसमें कोई बदलाव नहीं होता है, है ना। तीन और पाँच जुड़ गया आठ हो गया, आठ ए हो गया। इसको थोड़ा सा और समझना। देखो बच्चा, जैसे अगर सा नौ बी, इसमें हमने जोड़ा बारह बी, तो इसमें क्या होता है कि अगर ये वेरिएबल सेम है, पावर सेम है तो जुड़ जाते हैं, जानते हो। अब अगर तुम इसको भी नहीं जानते हो तो भैया जानना चाहिए, बेसिक आना चाहिए, बीजगणित का जोड़ घटाना ये आना चाहिए। हाँ, सजातीय पद होते हैं तो जुड़ जाते हैं, घट जाते हैं। तो ये बारह नौ इक्कीस, तो ये इक्कीस हो जाएगा, लेकिन बी में कोई प्रभाव नहीं होगा, बी वैसे का वैसे रहेगा, ठीक है। जैसे अगर मैं बात करूं यहाँ पर ग्यारह यक्स स्क्वायर और यहाँ पर नौ एक्स स्क्वायर, यहाँ पर आप पाओगे मेरे भाई इलेवन में नाइन ऐड करोगे ट्वेंटी हो जाएगा, लेकिन यक्स स्क्वायर पे कोई बदलाव नहीं होगा, यक्स स्क्वायर वैसे ही रहेगा। उसी तरीके से करड़ी को जोड़ने में होता है, इसमें क्या होता है कि जैसे आपने अगर जोड़ा ये तीन है, यहाँ पर यहाँ पाँच लिखा है, ये पाँच गुणांक है, याद रखना ये घात नहीं है। अगर करड़ी घात होती तो ये यहाँ पे रहती चुरकी पे, क्लियर समझ रहे हो। अगर इनको जोड़ना है, इनका करड़ीगत सेम है, जैसे यहाँ पे भी तीन है, यहाँ पे सात है, इनकी घात दो चाहे लगाओ या ना लगाओ छिपी रहती है, लेकिन अगर तीन या चार या पाँच कोई और है तो छिपी नहीं रहती, वो लगानी पड़ती है। तो मेरे भैया ऐसी स्थिति में इनका करड़ीगत देखो सेम है, हाँ इनकी घातें सेम है, अगर ये घात भी सेम है, देखो दो दो है, करड़ीगत भी सेम है, तो गुणांक जुड़ जाते हैं, यानी सात में पाँच जुड़ेगा बारह और रूट तीन, ये आंसर आएगा। मैंने पहले भी बताया, चाहे इसकी चुरकी पे यहाँ छोटा सा दो लिखो या ना लिखो, बात वही होती है, ठीक है, समझ रहे हो ना। तो ये बात सभी को समझ में आया। सेम उसी तरीके से होता है जैसे बीजगणित वाला जुड़ता है, ठीक है। इसमें देखो एक्स स्क्वायर पे कोई फर्क नहीं पड़ा, चाहे जुड़ा या घटा, वैसे इसमें भी इस वाले नंबर पे कोई फर्क ना पड़ता है। जैसे आगे देखो, <coughs> कह रहा है इनमें कोई करड़ी है क्या? नहीं। देखो रूट के रूप में कोई भी संख्या दी गई है तो उसको जब तक झांक के देखेंगे नहीं तब तक हम डिफाइड नहीं कर सकते करड़ी है कि नहीं। झांक के देखने का मतलब जब तक उसको सरल नहीं करेंगे। जैसे मान लीजिए मैंने अपने मुट्ठी में बंद करके कुछ लिया है, मैं कहूँ बताओ कि मैंने अपने हाथ में हीरा लिया है कि सोना चांदी लिया है, तुम कहो हम देखेंगे तब तो बताएंगे, बिना देखे कैसे बता दें, है ना। तो वैसे क्या है कि जो रूट के रूप में संख्याएं इस तरीके से दी हैं करड़ी के अंदर, उनको जब तक हम सॉल्व नहीं करते तब तक हम डिसाइड नहीं कर सकते।
वो करड़ी है, ओ सॉरी, परिमेय संख्या है या अपरिमेय संख्या है, यानी रेशनल या इरेशनल क्या है। लेकिन क्या हो अगर हम उनको सॉल्व करना ही ना जाने, सॉल्व करना ही ना जाने, हमें आए ही ना, तो क्या होगा? तो हम डिसाइड नहीं कर सकते। ऐसे समझ लो कि एक कमरे के अंदर कुछ सामान रख के भर के पड़ा है, बाहर से बड़ा सा ताला लटकाया है, और तुमसे पूछा जाए कमरे के अंदर क्या है, तो कमरे के अंदर जाओगे तभी जान पाओगे क्या है। कमरे के अंदर जाने के लिए तुम्हें ताला खोलना पड़ेगा, और तुम ताला खोल ना पाओगे तो तुम जा ही ना पाओगे, तुम जा ही ना पाओगे, जान ही ना पाओगे। तो वैसे क्या है ये ये ताला लगा होता है ऐसे। अगर कहें कि ये रेशनल है कि इरेशनल है इनका योग, तो ये समझ लो एक प्रकार से ताला लगा है। जब तक तुम इनको हल करके एक आंसर नहीं डिसाइड करोगे तब तक तुम इन्हें नहीं कह सकते कि रेशनल है कि इरेशनल है। ठीक है, करड़ीगत बराबर थी, देखो घातें बराबर थी तो नौ तीन जुड़ गया, बारह हो गया, बारह ग्यारह। अब ये क्या है, एक करड़ी है। अगर करड़ी है तो ये परिमेय संख्या नहीं होगी, इसमें कोई भी परिमेय संख्या नहीं है। आगे देखना बच्चा, जोड़ने वाले केस में मैंने ये अनुभव किया कि जितने भी इरेशनल नंबर हैं, यानी जो भी करड़ी हैं, रियल में करड़ी हैं, अगर वो आपस में जुड़ रही हैं तो कभी भी वो रेशनल नंबर पे नहीं पहुंच रही, हमेशा इरेशनल नंबर है। मेरा यही अनुभव है। वैसे आपका क्या कहना है बताना, हाँ ठीक है। हाँ, करड़ी के गुणा वाले में बात बदल जाती है, मल्टीपल में सारा सिस्टम चेंज हो जाता है। इसमें आप ऐसे समझ लो कि करड़ी का जो जोड़ना है ना, वो आपका अरेंज मैरिज है। अरेंज मैरिज का मतलब समझ रहे हो तुम? मैरिज वाला बात तो बहुत अच्छा समझते हो, चाहे एग्जाम्पल मतलब क्लास भूल जाओगे, एग्जाम्पल ना भूलोगे। आ, तो अरेंज मैरिज में क्या होता है, देखो काम की चीज है, मैथ से जस्ट संबंधित है, कभी भूलोगे नहीं। करड़ी का जोड़ घटाना अरेंज मैरिज इसलिए है कि उसमें पहले तो घात देखी जाएगी, घात बराबर होना चाहिए। जैसे आपकी लव मैरिज में पहले आपकी जाति, ओ सॉरी अरेंज मैरिज में पहले आपकी जाति देखी जाती है, है ना। दूसरा करड़ीगत बराबर होना चाहिए। हाँ, करड़ीगत को अगर हम उधर जाति से तुलना करें मैरिज वाले में, तो इधर क्या है, उधर आपकी जाति सेम होना चाहिए अरेंज मैरिज में। इधर क्या है, करड़ीगत सेम होना चाहिए जोड़ने में, है ना। इधर क्या है, करड़ी की घात बराबर होनी चाहिए तब दोनों जोड़ सकती हैं। उधर क्या है, आप दोनों की पावर इक्वल होनी चाहिए तब अधिकतर मामले में विवाह होते हैं अरेंज मैरिज वाले। पावर का मतलब ये है कि हम भी मिडिल फैमिली से हैं तो मिडिल क्लास से अगला भी होना चाहिए। अगर अगला बहुत ही रईस खानदान से है, अगला बिल्कुल रिक्शा चलाने वाला है, घास छीलने वाला, तो ऐसा बहुत ही रेयर केस में कहीं संभव हो पाता है, है ना। थोड़ा बहुत बैकग्राउंड भी मैच करना चाहिए, समझ रहे हो, होता ना ऐसा। लेकिन गुणा वाले केस में ऐसा नहीं है। मल्टीपल में क्या है, ये बिल्कुल लव मैरिज है, बिन फेरे हम तेरे, यहाँ पे कोई कंडीशन नहीं है। यहाँ पर ना तो करड़ीगत बराबर होने की आवश्यकता है और ना ही करड़ी घात। हाँ, नीचे क्या है कि करड़ी घात समान हो तो गुणनफल का गुणनखंड में, यानी गुणनखंड का गुणनखंड में और करड़ीगत का करड़ीगत में गुणा हो जाता है। लेकिन अगर घात बराबर ना हो तो घात बराबर ना हो तो बड़ी मुश्किल होती है, लेकिन फिर भी गुणा हो जाता है। वो चीज़ यहाँ पे नहीं लिखा है। सेम आप मैरिज वाले में देख लो, अगर आपने कहीं लव मैरिज कर लिया, आप लोगों में परिवार में पावर अलग अलग है बहुत, मतलब एक जो है बहुत ही करोड़पति है और एक बिल्कुल संजक सब्जी पैसा भी नहीं है। तो ऐसी कंडीशन में क्या है, आपकी लव मैरिज तो हो गई, आपने कर लिया, बिन फेरे हम तेरे, लेकिन बाद में बड़ी खींच खांच करनी पड़ती है, है ना। वैसे सेम चीज़ें यहाँ पे हैं। यहाँ पे ये चीज़ें कब लागू होती हैं, जब हम एक वर्गमूल में एक घनमूल को जो गुणा करें। जैसे देखो, अगर रूट दो और ये एक वर्गमूल वाला है, ठीक है, इनका गुणा अगर मान लीजिए हम कर रहे हैं पाँच से और ये घनमूल वाला है, ऐसी कंडीशन पे बड़ा खींच खांच करना पड़ता है, गुणा हो जाता है। लेकिन इसको मैं अभी यहाँ बात नहीं करूँगा, ठीक है, थोड़ा सा ये कठिन हो जाता है। उम्मीद है कि आप समझ गए। तो करणीगत में भैया गुणा वाले में आसान हो जाता है, कोई ज़्यादा कंडीशन नहीं होती। जैसे फॉर एग्जांपल आओ देखें, ये तो तुम जान ही रहे हो, बता देना इसमें, ये भी बता देना परमीय परमीय है कि नहीं है, सबके लिए होमवर्क है। इसमें आ जाओ, देखो, हाँ यही तो मेन आंसर है। कह रहा था कि इसमें करणीगत कुछ भी हो, घात कुछ भी हो, कोई फर्क नहीं पड़ता, हम गुणनखंड का गुणनखंड में, करणीगत का करणीगत में गुणा कर लेते हैं। यानी इसके जो थूथुन के आगे पाँच है, इसका जो ग्यारह है, आपस में गुणा हो जाएगा, ये इक्कीस का सात में गुणा हो जाएगा, तो एक सौ सैंतालीस और ये ग्यारह पचे पचपन, ये आपका हो जाएगा डी वाला सही। क्लियर? समझते चलो, अभी सारी बातें एकदम निकल के बाहर आ जाएंगी। इनमें बताओ ये परमीय संख्या है या अपरमीय संख्या है? बहुत अच्छा बच्चा, वेरी गुड। ये सारे अलग अलग सवाल हैं, याद रखना, एक एक को चेक करना है तुम्हें। चलो देखो बताता हूं, एक एक को चेक करके बताता हूं। चलो पहला वाला तो परमीय संख्या है, क्यों है? क्योंकि 512 पे घनमूल का चिन्ह लगा है मेरे साथी, इसका घनमूल होगा क्या? आठ होगा, आठ अठाई चौसठ अट्ठे पाँच सौ बारह होता है। आठ में सात जोड़ोगे पंद्रह हो जाएगा, पंद्रह बटा एक लिख सकते हो। ये पी अपान क्यू के रूप में है, so this is a rational number. पहला क्या है? रेशनल नंबर है। सेकंड वाले में चेक कर लो, इनका गुणा करोगे तो बारह तिया छत्तीस। मैंने कहा कि रूट वाले का रूट के अंदर अंदर में आपस में गुणा हो जाता है, ठीक है, गुणांक का आपस में गुणा हो जाता है, गुणांक में कुछ भी नहीं है, तो मेरे भाई ये छत्तीस हो जाएगा। ये अलग अलग तो परमीय नहीं है, क्योंकि रूट तीन भी वर्गमूल अलग नहीं निकल पाएगा, बारह का भी नहीं निकल पाएगा, लेकिन एक एक मिलके ग्यारह होते हैं कहते हैं। आप देख भी लो, इनका गुणा करोगे छत्तीस हो जाएगा, छत्तीस का वर्गमूल निकल जाएगा, सो ये भी क्या हो जाएगा? रेशनल नंबर हो जाएगा, परिमेय संख्या हो जाएगा। ठीक है ना भैया? चलो आगे बढ़ते हैं, वीडियो थोड़ा ये बड़ा हो जाएगा नॉर्मल की अपेक्षा, लेकिन आज ये क्लियर हो जाना चाहिए। चलो ये रेशनल नंबर है कि नहीं जरा देखना प्यार से।
देखो one four zero forty plus four है, अगर सिर्फ एक सौ चौवालीस चालीस होता तब ये परिमेय संख्या नहीं था, ये चार इसमें जुड़ जाएगा, अंडर रूट के अंदर में ही है तो एक सौ चौवालीस हो जाएगा। एक सौ चौवालीस का वर्गमूल बारह होता है, बारह पाँच सत्रह, सत्रह क्या एक पूर्ण संख्या है, seventeen is a rational number, ये भी क्या हो जाएगा रेशनल नंबर। तो यहाँ से क्या देख रहे हो कि वर्गमूल या घनमूल का चिन्ह लग जाने मात्र से ही कोई परिमेय अपरिमेय डिफाइंड नहीं हो जाती है, उसके लिए क्या होता है, पूरा प्रक्रिया करनी पड़ती है, लास्ट में फाइनल होता है। अगला क्या बच्चा, अंडर रूट तीन गुणे दो, अंडर रूट तीन गुणे पाँच। इसमें देखो अगर हम तीन का तीन से डिवाइड कर दें, है ना, समान है, तो दो बटा पाँच बचेगा, जो कि एक रेशनल नंबर है, परिमेय संख्या है। अभी कितना बचा है एक बार देखता हूँ, थोड़ा सा रुकना मैं भैया, रुक जा, ज़्यादा कुछ नहीं बचा है गुरु, खत्म हो चुका है। चलो ठीक है, कोई बात नहीं। तो ये समझ में आया सभी को। आगे बढ़ो, देखो इसमें, इसमें देखो बच्चा पाँच से डिवाइड करोगे तो पचम पच्चीस, अगर ऊपर हम बात करें तो तीन का वर्गमूल तो निकलेगा नहीं, रूट तीन रहेगा, नीचे नौ का वर्गमूल निकल के तीन आ जाएगा, ऊपर का आपका पाँच इसमें गुणा हो जाएगा तो ये हो जाएगा पाँच इंटू अंडर रूट तीन, ठीक है। अब अगर हम इसमें रूट तीन रूट तीन का गुणा करेंगे तो बच्चा इसको एक काम और कर सकते हैं, क्या पता है तुम्हें, पाँच तिया पंद्रह बटा रूट तीन कर सकता हूँ, बाकी और कुछ नहीं हो सकता है। लेकिन ये सब भी हम करेंगे नहीं, कोनो मतलब है नहीं। हमें अगर रेशनल इरेशनल देखना था तो यहीं पे क्लियर कर लेंगे, ये एक इरेशनल नंबर है, अपरिमेय संख्या है, क्योंकि इसके आगे हल नहीं होगा। मुझे लग रहा है मैं बहुत जल्दी बोल रहा हूँ क्या। अगला देखो, देखो पंद्रह का पंद्रह में गुणा करोगे बच्चा आएगा दो सौ पच्चीस, दो सौ पच्चीस का वर्गमूल पंद्रह होगा, या वैसे कह लो दो बार गुणा इनका जोड़ा बन जाएगा पंद्रह पंद्रह का, नीचे पंद्रह आ जाएगा, ऊपर इसका वर्गमूल पाँच आ जाएगा, क्या आ जाएगा पाँच, हम लिख सकते हैं यहाँ पे पाँच और यहाँ पे पंद्रह टोटल फाइनल में, तो पाँच तीन पंद्रह, बेटा देखो मेरे भाई सात बटा तीन आएगा फाइनल में, सेवन अपान थ्री। अगर आप इसको नहीं हल कर पा रहे हो तो आप और पीछे से देखो, अभी विंटर बैच फॉलो करो, ठीक है। करा क्या मैंने, पच्चीस का वर्गमूल कर दिया, पंद्रह पंद्रह का गुणा था, दोनों रूट में था तो पंद्रह वर्गमूल आ गया, इतना तो जनबे करते हो, है ना। चलें आगे, नो डाउट किसी को। चल भैया जल्दी से, शुद्ध करड़ी और मिश्रित करड़ी भी इसी में बता दे रहा हूं। देखो जिस करड़ी के थूथुन पे कुछ और रखा हो वो मिश्रित करड़ी है, जिसमें ना रखा हो वो शुद्ध करड़ी है। जैसे देखो इसमें यहाँ पे आगे कुछ नहीं है, आगे कुछ नहीं है, कुछ नहीं है, सभी क्या है, शुद्ध करड़ी है, ठीक है। यहाँ पे देखो इनके आगे चार है, यहाँ पे नौ है, ये दोनों क्या है, मिश्रित करड़ी है। समझ में आया, या अशुद्ध करड़ी है। यहाँ पे देख लो, रखा जाने का मतलब ये मत समझना यहाँ पे छुटकी वाली घात की बात नहीं हो रही है, छुटकी वाली घात अलग होती है, जो इसके सामने होता, जैसे ये यहाँ दूर लिखा है, अगर जिस जिस करड़ी में ये लगा है वो क्या होता मेरे भैया, मिश्रित करड़ी होती है बाबू, ठीक है।
अब बताओ इसमें करड़ी कौन नहीं है? तुम इतना जान लो जो परमीय संख्या है वो करड़ी नहीं है, और जो इसमें करड़ी होगी वो परमीय संख्या नहीं होगी। कह रहा है इसमें कौन करड़ी नहीं है, इसका मतलब तुम ये जान लो कि इसमें कौन परमीय संख्या है, कौन रेशनल नंबर है। अगर इनका वर्गमूल हम करना चाहें तो बिल्कुल भी नहीं होगा। तो ये क्या है, ये करड़ी है, ये भी करड़ी है। इसको देखो मेरे भाई ग्यारह हो जाएगा इसका वर्गमूल, क्या हो जाएगा ग्यारह। तो ये क्या है, ग्यारह बटा एक बराबर P upon Q, this is a rational number but not surds. ये क्या है, परमीय संख्या है लेकिन करड़ी नहीं है। ये भी क्या है, परमीय संख्या नहीं है बट ये करड़ी है। इसमें कह रहा है कौन करड़ी है बताओ। चलो इसका गुणा करोगे उनहत्तर आएगा, उनहत्तर का वर्गमूल कोई एक पूर्ण संख्या तो आएगी नहीं, सो ये क्या है, करड़ी है। ये बीस पंचे सौ, इसका वर्गमूल आ गया दस। ये क्या है, एक परमीय संख्या है और ये करड़ी नहीं है। वैसे नौ चौक छत्तीस, ये भी क्या है, एक इरेशनल नंबर नहीं बट की एक रेशनल नंबर है, but this is not surds. कौन, वो सर्ड्स नहीं है। क्लियर। इसमें देखो ये परमीय है क्या अपरमीय है, ये भी क्या है, अपरमीय संख्या है, क्योंकि बच्चा इनका जो गुणा है वो करने के बाद में एक पूर्ण संख्या नहीं आ रही है। देखो ये पूर्ण संख्या भी आ सकता था अगर ये ऐसे होता, कैसे, ऐसे होता, ऐसे होता, नीचे पाँच होता, ये परमीय संख्या है। कैसे, क्योंकि तीन का तीन में गुणा करोगे रूट नौ होगा, नौ का वर्गमूल करोगे मेरे भाई तो तीन आएगा, नीचे पाँच है, तीन बटा पाँच, this is a rational number. ठीक है, this is your feedback, ये आपका फीडबैक है, इसको देख करके मुझे दिल को बड़ी तसल्ली मिलती है। आप लोग भी अपने विचार कमेंट में ज़रूर लिखें जो कुछ भी आप कहना चाहते हैं। इसमें कोई प्रकार का हम सजेशन नहीं बताएंगे कि आपको लिखना क्या है, ठीक है। जो भी आपका दिल करे हमारी क्लास के बारे में अपने विचार, दिल की बातें ज़रूर लिखें। देखो ये इतना बड़ा क्वेश्चन था, लेकिन ये क्या था, एक परमीय संख्या था, करड़ी नहीं थी। इनको हल करने के बाद देखो आठ बटा सात आया है। ये भी देखो हल वल कर लो, कुछ भी कर लो, ये एक परमीय संख्या नहीं है। इनको देखो ये भी एक अपरमीय संख्या है, इरेशनल नंबर है, यानी करड़ी है, मतलब परमीय नहीं है। ये भी परिमेय नहीं है, ये भी क्या है, परिमेय नहीं है। तो ऐसे ऐसे जो भी दिए होते हैं उनको हल करके निकालते हैं, ठीक है। तो आप सभी साथियों को बहुत सारा thank you. लेकिन आज वाला इनाम वाला सवाल तो भूल जा रहे थे, उसको भूलने का नहीं है। थर्टी फाइव नंबर आज का इनाम वाला सवाल, ये बताओ कि पाई क्या है।
परिमेय संख्या है या अपरिमेय संख्या? हल्के में मत लेना, पांच हजार रुपए का इनाम है ऐसे क्वेश्चन पे। सारी हंड्रेड क्लास इस बैच की पूरी हो जाएंगी तो लास्ट में इनाम घोषित किया जाएगा। जो टाइम से देखा है डेली क्लास, हर दिन अपना उत्तर कमेंट किया है इनाम वाले प्रश्न का, उसको जरूर मिलेगा। और लाइव दिखाऊंगा उस दिन में किसको मिला है, ठीक है, लाइव दिखाऊंगा किसको मिला है। चलो ठीक है, तो थैंक यू, बहुत बहुत धन्यवाद सभी को। अगली क्लास का इंतजार करना सुबह पाँच बजे अगले दिन, ठीक है। कोई शिकायत है तो बता दीजिएगा। साथियों बहुत मेहनत करते हैं आपके लिए। अगर इधर आप देखो तो दो बजकर अड़तालीस उनचास मिनट हो रहा है रात के, ठीक है, रात के दो उनचास अड़तालीस हो रहा है। पाँच बजे आप इस क्लास को देखोगे। आपको क्या लगता है कि ऐसे थोड़ी चैन की नींद आती है? बहुत काम करना पड़ता है तब जाके आप तक क्लास पहुंचती है। तो आपको एक फर्ज बनता है कि क्लास को लाइक शेयर कर दें और चैनल को सब्सक्राइब भी करें। आप सोचो कि तीन चार बजे तक मैं जग रहा हूँ अभी।